ये Sarfaraz धोखा नहीं देगा। दोस्तों, आपने पीके मूवी तो ज़रूर देखी होगी, आमिर खान जिसमें लीड रोल में थे, उन्होंने पीके का किरदार निभाया था, उसमें अनुष्का शर्मा भी थी और एक Sarfaraz नाम का एक एक्टर भी था, वो थे सुशांत सिंह राजपूत। पर ऐसा दिखाया जाता है मूवी में कि Sarfaraz यानी सुशांत सिंह राजपूत ने अनुष्का शर्मा को धोखा दे दिया था और उसमें ऐसा दिखाया जाता है कि Sarfaraz ने धोखा दे दिया। पर लेकिन जो Sarfaraz Khan है, जिन्होंने भारत और इंग्लैंड के बीच में जो Rajkot Test था यानी तीसरा टेस्ट मुकाबला था, वहां पर खेला, पर लेकिन बिल्कुल भी हमारे इस Sarfaraz ने यानी Sarfaraz Khan ने, जिन्होंने फर्स्ट क्लास Cricket में जिनका सत्तर के आसपास का एवरेज है, इतने रन्स बनाए हैं उन्होंने पैंतालीस मैचेस में, इतने उनके शतक हैं, फर्स्ट क्लास की मैं बात कर रहा हूं, तो उन्होंने वहां पर नहीं धोखा दिया, तो यहां पर यानी कि अपने डेब्यू मैच में कैसे वो धोखा दे सकता है। तो Sarfaraz Khan की हम बात करेंगे दोस्तों कि किस तरीके से उन्होंने दोनों पारियों में अपनी डेब्यू मुकाबले में अर्धशतक जड़े, क्या बल्लेबाजी करी उन्होंने, क्या स्पिन को टैकल करने का उन्होंने मादा दिखाया और भारतीय बल्लेबाजों को बताया जो जो ऐसी कंडीशन पे यानी एशियन कंडीशंस पे या इंडियन पिचेस पर स्पिन खेलने के लिए परेशान होते थे, स्पिन खेलने में उनको दिक्कत आती थी, तो उन सबको बता दिया Sarfaraz ने कि ऐसे स्पिन खेलो, गेंदबाज के दिमाग से खेलो पूरे तरीके से, यानी स्पिनर के दिमाग से खेलो। कुछ एक गेंदे आप डिफेंस करो, अगली गेंद पर उनको आप निकल के बाहर मार दो या स्वीप मार दो या रिवर्स स्वीप। यानी कि अगर आप देखें तो मुंबई के जितने भी बल्लेबाज निकल कर आते हैं वो लाल मिट्टी पर इतना खेलते हैं, और लाल मिट्टी मिट्टी जो है थोड़ी बहुत थोड़ी देर में अगर आप उस पर खेलते रहेंगे या गेंदें उस पर पिच होती रहेंगी ना तो खुरदरी हो जाएगी थोड़ी बहुत, आपको ध्यान होगा अगर आपने मुकाबले देखे होंगे मुंबई या पुणे वगैरह में इतने ज़्यादा टेस्ट मैचेस हुए हैं पहले किस टाइम में, तो वहां पर यह होता है दोस्तों कि पूरे तरीके से ना वहां पर गेंद जो है पड़ के थोड़ा सा आड़ा तिरछा घूमता भी है और कहीं ना कहीं टर्न भी ज़्यादा करता है। अगर आप वेयर एंड टीयर की अगर आप बात करें या पिच डिटोरिएट हो जाता है थोड़े कुछ टाइम में अगर आप वहां पर बल्लेबाजी कर लें। और Sarfaraz Khan वही वैसे ही पिचों पे खेल के या मुंबई का कोई भी बल्लेबाज हो जो आज़ाद मैदान या क्रॉस मैदान में खेला हो, तो ऐसे ही कहीं पिचें होती हैं वहाँ पर खेल के बड़े होते हैं, तो उनको स्पिन खेलना बहुत अच्छे से आता है। आप रहाणे की बात करें, आप बेसिकली सचिन तेंदुलकर की बात करें, आप श्रेयस अय्यर की बात करें, उनको कहा तो ये जा रहा था कि वो स्पिन बहुत अच्छा खेलते हैं। उन्होंने डोमेस्टिक सर्किट जब जब अपने यंग प्लेइंग डेज में खेला तो श्रेयस अय्यर भी जो है लगातार इस मामले में अच्छे थे, पर लेकिन अब पता नहीं क्या हो गया कि वो स्पिन के में भी फंसने लग गए, पुल शॉट के साथ साथ यानी पेसर्स को फेस करने के साथ साथ वो स्पिन में भी फंसने लग गए। पर लेकिन Sarfaraz ने धोखा नहीं दिया, ना पेसर के अगेंस्ट ना स्पिनर्स के अगेंस्ट। तो Sarfaraz Khan के हम एक बढ़िया आंकड़े की बात करेंगे जो कि उन्होंने अपने डेब्यू मैच में ही अपने नाम कर लिया, अपने नाम जो है हासिल कर लिया। वो आंकड़ा या कह सकते हो वो जो स्टैट Sarfaraz के पक्ष में ये जाता है कि Debut Test मैच में ही दोनों पारियों में हाफ सेंचुरीज लगाने वाले बल्लेबाज अब Sarfaraz बन गए हैं, यानी कि चौथे बल्लेबाज बन गए हैं। Sarfaraz से पहले तीन ऐसे बल्लेबाज थे भारतीय जिन्होंने अपने Debut Test में दोनों पारियों में पचास लगाई थी। अब इस आंकड़े को अगर हम दोबारा देखें तो वो दोस्तों कुछ ऐसा आंकड़ा है, यानी कि डेब्यू की दोनों पारियों में पचास लगाने वाले बल्लेबाज यानी हाफ सेंचुरीज लगाने वाले बल्लेबाज। एक तो सबसे जो पहली बार हुआ था ऐसा, यानी कि उन्नीस सौ चौंतीस में हुआ था इंग्लैंड के खिलाफ ही, दिलावर हुसैन भारतीय बल्लेबाज जिन्होंने पहले पारी में भी हाफ सेंचुरी लगाई, उन्होंने दूसरी पारी में भी हाफ सेंचुरी लगाई, उनसठ बनाए थे पहली पारी में, सत्तावन बनाए थे दूसरी पारी में। Sunil Gavaskar बैच, Sunil Gavaskar जो कि भारतीय बल्लेबाजी दिग्गज रह चुके हैं और इतने रन हैं उनके नाम पर टेस्ट Cricket में दस हज़ार से ज़्यादा, तो उन्होंने भी वेस्ट इंडीज़ के खिलाफ 1971 में दोनों पारियों में अपने डेब्यू मैच में हाफ सेंचुरी लगाई थी, पैंसठ और सड़सठ। फिर उसके बाद श्रेयस अय्यर आते हैं, आपको याद होगा न्यूजीलैंड के खिलाफ उन्होंने भारतीय सरजमी पर 2021 में 105 भी बनाए थे और उसके बाद पैंसठ भी बनाए थे। फिर अब चौथे बल्लेबाज यहाँ पर भारतीय बन गए हैं Sarfaraz Khan, जिन्होंने बासठ बनाए पहले पारी में Rajkot Test के इंग्लैंड के खिलाफ और अड़सठ जो है नॉट आउट वो भी वो बनाए थे इंग्लैंड के खिलाफ। जो ये रिकॉर्ड अपने नाम किया है Sarfaraz Khan ने, जो कि सचिन तेंदुलकर या बड़े-बड़े बल्लेबाज जैसे वीरेंद्र सहवाग, वीवीएस लक्ष्मण, सौरव गांगुली, राहुल द्रविड़ या कह सकते हो आप महेंद्र सिंह धोनी, विराट कोहली, Rohit Sharma, ये सब ऐसे दिग्गज बल्लेबाज अपने नाम नहीं कर पाए जो Sarfaraz Khan ने सिर्फ अपने डेब्यू मुकाबले में नाम कर दिया है। आप अपनी राय इस आंकड़े के बारे में ज़रूर बताएं और जो खूबसूरत पारी का प्रदर्शन उन्होंने दिखाया, यानी खूबसूरत बैटिंग डिस्प्ले दिखाया Sarfaraz ने, उसके बारे में भी कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं अपने डेब्यू मैच में जो खेला और आने वाले टाइम में आपको क्या लगता है कैसी बल्लेबाजी का प्रदर्शन करेंगे Sarfaraz Khan, उसके बारे में भी कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। फिलहाल अभी के लिए इस वीडियो में।